इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Google Pay Pay आप एकाउंट कैसे बना सकते हो Google Pay Pay एकाउंट बना कर आप Google Pay से किसी को भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हो और साथ ही आप अपने Mobile Recharge, Wi-Fi Recharge या फिर Electricity Bill आप किसी भी तरह का Payment आप Google Pay से कर सकते हो तो वीडियो में आपको Easy Steps में बताऊंगा Google Pay पे आप एक एक एकाउंट कैसे करियेट कर सकते हो तो ये वीडियो आपके लिए useful information होने माला है वीडियो में मैं आपको जो भी स्टेफ्स रोता हूंगा Google Pay Pay Count बनाने का वो सारे स्टेफ्स आपको वीडियो में ध्यान से देखना है बिना किसी पार्ट को skip किये तो चली वीडियो स्टार्ट होता है तो सिंप्ली आपको Google Pay App को open करना है और Google Pay App का downloading link मैं आपको वीडियो के description में भी दे दूँगा सिंप्ली आप link पे click करके direct अपने phone में download कर सकते हो Google Pay App को और अगर आप दिये गए link से download करते हो Google Pay App को तो यहाँ पे आपको cashback भी मिलेगा तो simply आपको description में दियेगे link से आपको Google Pay App को download कर लेना है download and install करने के बाद simply आपको Google Pay App को open करना है उसके बाद यहाँ पे आपको mobile number fill करना है जो आपका mobile number bank account से link होगा उसी mobile number को आपको यहाँ पे fill करना है mobile number fill करने के बाद आपको continue पे tap करना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपना email id चूज करना है को एक email id को आपको यहाँ से चूज कर लेना है उसके बाद आपको accept and continue वाल अप्शन पर tap करना है फिर आपके mobile नमर पर OTP भेजा जाएगा तो simply यहाँ पर आपको OTP नमर फिल कर लेना है mobile नमर भेरिफाय हो जाने के बाद simply यहाँ पर आप Google Pay app पर login हो जाओगे उसके बाद यहाँ पर गूगल पर इसे payment करने के लिए या फिर किसी भी तरह का transaction करने के लिए आपको यहाँ पर bank account add करना होगा bank account add करने के लिए simply यहाँ पर आपको नमर है किस SIM slot में है यहाँ से आपको पर चूज़ करना है means यहाँ पर आपका नमर SIM 1 में है या फिर SIM 2 में है आपको यहाँ से वो चूज करना है उसके बाद आपको continue वाल option पर टैप कर देना है फिर यहाँ पर आपको permissions को allow करना है उसके बाद mobile number verify हो जाने के बाद आपके mobile number से जितने भी bank account link होगे वो सारा bank account यहाँ पर आपको show कर जाएगा अगर यहाँ पर एक से जादा bank account है तो यहाँ पर आपको उस bank account को choose कर लेना है जिससे कि आपको transaction करना है उसके बाद आपका bank account Google Pay में add हो जाएगा अब उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ATM card का last का 6 digit यहाँ पर नमर फिल करना है उसके बाद expiry में month और year फिल करके आपको next all option पर tap कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपके mobile number पर OTP भेजा जाएगा simply आपको यहाँ पर OTP number फिल करके next all option पर tap कर देना है OTP number फिल कर लेने के बाद यहाँ पर आपको अपना 6 digit का UPI pin number set करना है जो कि एक ATM pin के तरह होता है जब भी आप transaction करोगे तो यहाँ पर आपको UPI pin number फिल करके ही आप transaction कर सकते हो तो simply यहाँ पर आपको अपने according 6 digit का UPI pin number set कर लेना है UPI pin number fill करने के बाद आपको tick वाले option पर tap कर देना है confirm में आपको same UPI pin number reenter करना है उसके बाद आपको tick वाले पर tap करना है उसके बाद आपको UPI pin number बन जाएगा जब भी आप transaction करोगे तो आपको UPI pin number fill करके transaction करना है अब Google Pay app से किसी को भी आप पैसे transfer कर सकते हो किसी भी तरह का आप recharge कर सकते हो अपने Google Pay app से for example जैसे कि अगर आपको किसी को पैसे भेजना है तो simply यहाँ पर आपको search पर आना है और जो permission से आपको allow करना है अब simply यहाँ पर जैसे कि कि किसी को भी आपको पैसे भेजना है तो यहाँ पर उसका name यहाँ पर आपको number फिल करना है number find करने के बाद simply आपको यहाँ पर tap करना है उसके बाद आपको pay वाले option पर tap करना है pay करने से पहले आपको number और name यहाँ पर आपको ध्यान से देख लेना है और यहाँ पर आपको amount fill करना है जितना भी आप पैसा भेजना चाहते हो तो यहाँ पर मैं tutorial purpose के लिए बना रहा हूँ तो जैसे कि मुझे एक रुपिया भेजना है उसके बाद आपको next वाले पर tap करना है यहाँ से आपको bank account चूज करना है अगर आपने एक से ज़्यादा bank account अड़ करके रखा है अपने google pay में simply आपको bank account चूज करना है उसके बाद आपको pay वाले पर tap करना है locations को आपको allow करना है जो permissions से आपको allow करना है जारे permissions को आपको allow करना है उसके बाद यहाँ पे आपको अपना 6-digit का UPI PIN नमर फिल करना है UPI PIN नमर फिल करने के बाद आपको tick पे tap करना है उसके बाद जो पैसा होगा उस account में transfer हो जाएगा और यहाँ से आप अपने account का bank balance भी check कर सकते हो simply आपको नीचे के तरफ scroll करना है यहाँ पे आपको check balance वाले option पे tap करना है अपना 6-digit का UPI PIN नमर फिल करके यहाँ पे आप अपना bank balance चेक कर सकते हो तो इस तरीके से आप Google Pay में account बना के आप किसी को भी पैसे transfer कर सकते हो I hope कि मैंने आपको वीडियो में जो भी steps होता है Google Pay में account कैसे बनाया जाता है वो सारे steps आपको वीडियो में समझ में आ गया होगा और अगर आपको Google Pay में account बनाने में कोई problem हो रही है तो आप हमें comment box में comment करके पूश सकते हो अगर आप अपना Google Pay का UPI PIN नमर भूल गया तो इसे कैसे पता किया जाता है इस पे मैंने separate वीडियो बनाया है तो simply आप उपर आई बाटन पर क्लिक करके वीडियो को चेकाउट कर सकते हो तो उमीद करते हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो के अलाभे अगर आपके पास किसी भी तरह का queries को doubt है तो भी आप हमें comment box में comment करके पूश सकते हैं और ये वीडियो आपके लिए useful informative रहा है तो वीडियो को like करें चैनल पर नए हो तो चैनल को भी subscribe करें